स्टार्ट करते हैं हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की क्लास। तो क्वेश्चन नंबर पहला है, दस राजाओं का युद्ध किस नदी के किनारे हुआ? Option A Parushni, B Vitasta, C Ganga, D Sindhu. अब दस राजाओं के युद्ध के बारे में जानेंगे। दस राजाओं का युद्ध परुष्णी नदी के किनारे हुआ। इसमें भरतजन के राजा, जिनका नाम क्या था, सुदास, ने दस राजाओं के संघ को हराया था। कितने संघ को हराया था? दस राजाओं के संघ को हराया था। इसे देशराज्य युद्ध या राजाओं का युद्ध और इसके साथ साथ इसे दस राजन युद्ध कहा जाता है। हम देखेंगे जिसका इसका उल्लेख ऋग्वेद के सातवें मंडल में मिलता है। किसका उद्देश्य? दस राजाओं के दस राजाओं का जो युद्ध हुआ था इसका उल्लेख ऋग्वेद के सातवें मंडल में मिलता है। इसके बाद देखेंगे इस युद्ध में एक और कबीला और उसका मित्र पक्ष। अब देखो अगर युद्ध होगा तो दो लोगों के बीच में होगा, ऐसा तो हो नहीं सकता कि सिर्फ एक के बीच में हो। तो एक एक और के कौन थे? कबीला और उनका मित्र पक्ष समुदाय था, जिसके सलाहकार ऋषि विश्वामित्र थे। और दूसरी ओर भारत समुदाय था। एक और कौन थे? कबीला और उनका मित्र पक्ष समुदाय, और दूसरी ओर भारत समुदाय था, जिसका नेतृत्व किसने किया था? तस्सु नामक कबीले के राजा सुदास कर रहे थे। कहाँ के राजा थे वो? तस्सु नामक कबीले के राजा थे सुदास। उन्होंने इसका नेतृत्व किया था इस युद्ध का। इस युद्ध में सुदास के भारतों की विजय हुई थी। किसकी विजय हुई थी इस युद्ध में? सुदास के भारतों की विजय हुई, जिस भारतीय उपमहाद्वीप के आर्य, जिसमें उन्होंने क्या करा था, जो भारतीय उपमहाद्वीप के जो आर्य लोग थे उन पर क्या करा था, अधिकार जमा लिया था। कहाँ के? भारतीय उपमहाद्वीप के आर्यों पर अधिकार बना लिया। आगे चलकर पूरे देश का नाम ही भारत पड़ गया। तो क्वेश्चन क्या है, दस राजाओं का युद्ध किस नदी के किनारे हुआ? तो दस राजाओं का युद्ध किस नदी के किनारे हुआ था? ऑप्शन नंबर ए परुष्णी नदी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सोमपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? कौन सा विश्वविद्यालय? सोमपुरी विश्वविद्यालय। ऑप्शन देखेंगे, Rampal, B Gopal, C Dharmapal, D इसमें से कोई नहीं। चलिए सोमपुरी विश्वविद्यालय के बारे में जानेंगे। सोमपुरी विश्वविद्यालय यह एक प्राचीन बौद्ध विहार है। क्या है ये? एक प्राचीन बौद्ध विहार। यह बांग्लादेश के नवगांव जिले के, कहाँ पर? बांग्लादेश के नवगांव जिले के बादल गाछी उप जिले के पहाड़पुर में स्थित है। कहाँ पे स्थित है? गाछी उप जिले के पहाड़पुर में स्थित है। क्या स्थित है? सोमपुर विश्वविद्यालय। आगे देखेंगे, यह भारतीय उपमहाद्वीप के सबसे प्रसिद्ध विहारों में से एक है। भारतीय उपमहाद्वीप के सबसे जो विहारों में से एक क्या है ये? एक है। आगे देखेंगे, पालवंश के द्वितीय राजा, जिनका नाम क्या था? धर्मपाल देव।
पाल वंश के तृतीय राजा जिनका नाम धर्मपाल देव, इन्होंने इस विहार का निर्माण करवाया था। विहार मतलब सोमपुर विश्वविद्यालय का निर्माण कराया था। किसने कराया था? धर्मपाल राजा, जो किसके किस के वंश के थे? पाल वंश के द्वितीय राजा, ठीक है, जिनका क्या नाम था? धर्मपाल देव। इन्होंने इस विद्यालय का निर्माण करवाया। इसके साथ समुद्र सतह से यह विद्यालय कितना फीट ऊंचा है? तो 80 फीट ऊंचा। 80 फीट का ऊंचा कितना मीटर हो जाएगा? तो 24 मीटर ऊंचा है। तो क्वेश्चन क्या पूछा गया है? सोमपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? तो हमने अभी भी देखा सोमपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना धर्मपाल ने की। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? Option number C, Dharmapala. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। रामपाल ने किस विश्वविद्यालय की स्थापना की? किसने? रामपाल ने किस विश्वविद्यालय की स्थापना की? ऑप्शन है A Sompuri, B Vallabhi, C Jagdal, D इसमें से कोई नहीं। अब रामपुरी के बारे में जानेंगे। रामपुरी ने जगदल विश्वविद्यालय की स्थापना की। किसकी स्थापना की? जगदल विश्वविद्यालय। चलो अब इस विश्वविद्यालय के बारे में हम जानेंगे, जो एक बौद्ध विहार तथा शिक्षा केंद्र था। क्या था? जो एक विश्वविद्यालय के साथ साथ क्या था? शिक्षा केंद्र भी था। ठीक है, जो ग्यारहवीं शताब्दी के अंतिम चरण, ग्यारहवीं शताब्दी के अंतिम चरण, बारहवीं शताब्दी के मध्य या वर्तमान समय में यह स्थान कहाँ पर है? तो वर्तमान समय में यह स्थान बांग्लादेश के धाम इरहाट उपजिले के जगदल गांव में स्थित है। कहाँ पे? बांग्लादेश के धाम इरावट उपजिला के जगदल गांव में स्थित है। आगे देखेंगे, ऐतिहासिक रूप से यह वरेंद्र क्षेत्र के अंतर्गत आता है। अगर इसको ऐतिहासिक रूप से देखा जाए तो ये कहाँ पे आता है? वरेंद्र क्षेत्र के अंतर्गत आता है। आगे देखेंगे, और भारतीय सीमा के पास ही पहाड़पुर के निकट है। कहाँ पे? जो भारतीय सीमा है, अपने भारत की जो सीमा है उसके पास पहाड़पुर के निकट स्थित है। इस विद्यालय की स्थापना पालवंश, पाल राजवंश के अंतिम राजा रामपाल ने की थी। किसने की थी? राजा रामपाल ने की थी। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा? रामपाल ने किस विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? तो राइट आंसर क्या आ जाएगा? जगदल, ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ते हैं। गौतम बुद्ध की माँ महामाया किस वंश से थी? गौतम बुद्ध की माँ, ठीक है, तो अब हम देखेंगे गौतम बुद्ध की माँ के बारे में। पहले ऑप्शन देख लेंगे। Licchavi, B Koliya, C Solanki, D Shakya. अब देखेंगे महादेवी या महामाया, दोनों कह सकते हैं उनको। ये क्या कौन थी? तो ये गौतम बुद्ध की माँ थी। यह कोलीय वंश की रानी थी। कहाँ की, किस वंश की थी? तो यह कोलीय वंश की थी। अब देखेंगे जिनका धार्मिक मान्यता, किस धर्म को मानती थी? वो हिंदू धर्म की थी। इस इनके पुत्र जिनका नाम क्या था? गौतम बुद्ध।
गौतम बुद्ध गौतम बुद्ध को जन्म देने के बाद सातवें दिन ही इनका क्या हो गया था? स्वर्गवास। तो स्वर्गवास होने के बाद सिद्धार्थ का पालन पोषण उनकी बहन प्रजापति गौतमी ने किया था। तो क्वेश्चन क्या पूछा गया है? गौतम बुद्ध की माँ महामाया किस वंश की थी? तो अभी हमने पढ़ा गौतम बुद्ध की माँ महामाया कोलीय वंश की थी। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, कोलीय वंश। चलिए आगे बढ़ते हैं। वल्लभी विश्वविद्यालय का विकास किसने कराया? वल्लभी विश्वविद्यालय का विकास किसने कराया? इसमें चार ऑप्शन देखेंगे, Bhattarak, B Gopal, C Kumar Gupta, D Dharmapala. हम वल्लभी विश्वविद्यालय के बारे में जानेंगे। वल्लभी विश्वविद्यालय गुजरात के सौराष्ट्र भाग में स्थित है। गुजरात के सौराष्ट्र भाग में स्थित है और इसका भारत के पश्चिमी भाग में जो कि नालंदा के जैसा गौरवशाली रूप में पाया गया है। जो ना, नालंदा का जो विश्वविद्यालय उसी की तरह इसका क्या है, गौरवशाली रूप में पाया गया है। किसे? वल्लभी विश्वविद्यालय को। इसके साथ ही यह विश्वविद्यालय अर्थशास्त्र, नीतिशास्त्र और चिकित्सा शास्त्र के लिए बहुत प्रसिद्ध है। किस किस के लिए वल्लभी विश्वविद्यालय किस किस के लिए प्रसिद्ध है? तो वल्लभी विश्वविद्यालय अर्थशास्त्र, नीतिशास्त्र और चिकित्सा के लिए प्रसिद्ध है। हम आगे देखेंगे, मुख्य रूप से यह हीनयान जो कि बौद्ध धर्म का ही एक अंग है। किसका एक अंग है ये विश्वविद्यालय? तो हीनयान जो कि बौद्ध धर्म का ही एक अंग है और केंद्र रहा है। अंग के साथ क्या रहा है? ये केंद्र भी रहा है। तो विश्वविद्यालय का विकास भट्टारक ने किया था। किसने किया था इसका विकास? तो इसका विकास भट्टारक ने किया था। तो इसका राइट आंसर क्वेश्चन क्या है? वल्लभी विश्वविद्यालय का विकास किसने कराया? तो वल्लभी विश्वविद्यालय का विकास ऑप्शन नंबर ए भट्टारक ने कराया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। विक्रमशिला विश्वविद्यालय का विकास किसने कराया? अब हम देखेंगे, इसमें चार ऑप्शन है, Dharmapala, B Mahendrapala, C Gopal, D Kumarpal. तो विश्व विक्रम विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय का विकास के बारे में जानेंगे। तो विक्रमशिला भारत का एक प्रसिद्ध शिला केंद्र विश्वविद्यालय था। क्या था? देखो विक्रमशिला, शिला उसी में आ जाता है। तो हम देखेंगे कि विश्वविद्यालय भारत का प्रसिद्ध शिला केंद्र विश्वविद्यालय था, जो कहाँ पर, जो नालंदा विश्वविद्यालय विक्रमशिला दोनों पाल राजवंश के राज्यकाल में शिक्षा के लिए प्रसिद्ध था। किसके? एक तो नालंदा और दूसरा विक्रमशिला, दोनों जो पाल राजवंश थे इनके राज्यकाल में शिक्षा के लिए प्रसिद्ध था। आगे देखेंगे, वर्तमान समय में जो बिहार के भागलपुर जिले का अंतिरचक गांव वही है। कहाँ पर है?
जहाँ पे विक्रमशिला विश्वविद्यालय है वहाँ पर बिहार के भागलपुर ज़िले में का गांव वहीं पर है जहाँ विक्रमशिला थी। इसकी स्थापना आठवीं शताब्दी के पाल राजा धर्मपाल ने की थी। किसने की थी? आठवीं शताब्दी के पाल राजा धर्मपाल ने की थी। किसकी स्थापना की थी? तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय की जो स्थापना की थी वो किसने की थी? राजा धर्मपाल ने की थी। यहाँ पर लगभग एक सौ साठ विहार थे। पहले क्या थे? एक सौ साठ विश्वविद्यालय थे, जिसमें विक्रमशिला विश्वविद्यालय भी बौद्ध संस्कार के सर्वत्र सम्मान की दृष्टि से देखा जाता है। मतलब जो विक्रमशिला विश्वविद्यालय ये भी बौद्ध धर्म से बिलोंग करता है। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? धर्मपाल। मतलब विक्रमशिला विश्वविद्यालय का विकास किसने कराया था? तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय का विकास धर्मपाल ने करवाया था। चलिए आगे चलते हैं। नालंदा विश्वविद्यालय का विकास किस काल में, किसके काल में हुआ था? Option A Chandragupta, B Skandagupta, C Kumaragupta, D Samudragupta. अब हम देखेंगे नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में, तो ज़्यादा डिटेल्स देखो। नालंदा विश्वविद्यालय का विकास गुप्त राजा, जिनका क्या नाम था, कुमार गुप्त के समय हुआ था। किसका? नालंदा विश्वविद्यालय का विकास गुप्त के राजा थे कुमार गुप्त के समय हुआ था। कुमार गुप्त का वंश का जो राजा थे उनका क्या नाम था? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के पुत्र थे। कुमार गुप्त के समय हुआ था। तो कुमार गुप्त वंश का जो राजा चंद्रगुप्त, तो ये कुमार गुप्त किसके पुत्र थे? तो कुमार गुप्त चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के पुत्र थे। तो इसका राइट आंसर क्या जाएगा? नालंदा विश्वविद्यालय का विकास किस काल में हुआ था? तो नालंदा विश्वविद्यालय का विकास ऑप्शन नंबर सी कुमार गुप्त के काल में हुआ था। चलिए आगे चलते हैं। बौद्ध धर्म का कौन सा अंग मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करता था? बौद्ध धर्म का कौन सा अंग मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करता था? Option number A Hinayana, B Mahayana, C Vajrayana, D इसमें से कोई नहीं। अब हम पढ़ेंगे जो महायान वज्रयान है ये क्या चीज़ें थी? ये मूर्ति पूजा में विश्वास रखती थी। ठीक है, अब बचा हीनयान। तो हीनयान बौद्ध धर्म की शिक्षाओं पर सिर्फ शिक्षाओं पर विश्वास रखता था और किसी चीज़ पर विश्वास नहीं रखता था। तो हीनयान बौद्ध धर्म की शिक्षाओं पर विश्वास करता था, जिसमें हीनयान मूर्ति पूजा पर विश्वास नहीं करता था। किस पर विश्वास नहीं करता था? मूर्ति पूजा पर विश्वास नहीं करता था। वह कहते थे कि, और उनका यह भी कहना था ना ही यह विश्वास करता था कि बुद्ध भगवान है। ठीक है, सिर्फ उन्हें किस पे विश्वास था? शिक्षाओं पर ही विश्वास था। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, बौद्ध धर्म कौन सा अंग मूर्ति पूजा पर विश्वास नहीं करता था? तो हीनयान मूर्ति पूजा पर विश्वास नहीं करते थे। चलिए आगे, कौन सा पिटक नैतिक आचार संहिता के बारे में बताता है?
हम पढ़ेंगे option number A Abhidhamma Pitaka, B Vinaya Pitaka, C Sutta Pitaka, D इसमें से कोई नहीं। चलिए, विनय पिटक एक बौद्ध ग्रंथ है। कौन सा ग्रंथ है? विनय पिटक एक बौद्ध ग्रंथ है। विनय पिटक का अर्थ अनुशासन की टोकरी है। अनुशासन की टोकरी का मतलब होता है अनुशासन को व्यवस्थित रखने का काम करना। ठीक है, तो विनय पिटक में अनुशासन को व्यवस्थित रखने को बौद्ध ग्रंथ में विनय पिटक कहते हैं, पिटक या पटिक कहते हैं। आगे देखेंगे, जिसमें नैतिक आचरण आचार संहिता के बारे में बताया गया है। किस किस के बारे में बताया गया है? नैतिक आचरण आचार संहिता के बारे में बताया गया है। आगे देखेंगे, इसमें मुख्य कानून संघ, भिक्षुओं और भिक्षुणियों के लिए नियम है। जो विशेष कर किस किस के लिए नियम है? तो विशेषकर यह नियम भिक्षुओं और भिक्षुणियों के लिए ये नियम लागू किए गए थे। तो इसका राइट आंसर क्या जाएगा? Option number B Vinaya Pitaka. कौन सा पिटक नैतिक आचरण संहिता के बारे में बताता है? तो राइट आंसर क्या जाएगा? विनय पिटक नैतिक आचरण संहिता के बारे में बताता है। चलिए आगे, बौद्ध धर्म की शिक्षाओं के बारे में कौन सा ग्रंथ बताता है? बौद्ध धर्म की शिक्षाओं के बारे में, ठीक है, तो option number A Abhidhamma Pitaka, B Vinaya Pitaka, C Sutta Pitaka, D B D B और सी। तो हम पढ़ेंगे सुत्त पिटक बौद्ध धर्म का एक ग्रंथ है। कौन सा पिटक अंग, अंग है? तो सुत्त पिटक बौद्ध धर्म का एक ग्रंथ है। यह ग्रंथ त्रिपिटक के तीनों भागों में से एक है। जो तीनों पिटक है, कौन कौन से? अभिधम्म पिटक, विनय पिटक, सुत्त पिटक, ये तीनों भागों का क्या है? एक अंग है। ठीक है, पर इन तीनों भागों के एक अंग में सिर्फ सुत्त पिटक है जिसमें बौद्ध धर्म की शिक्षाओं के बारे में बताया गया है। ठीक है, इस ग्रंथ में गद्य संवाद है, मतलब गद्य है, गद्य का वर्णन किया गया है, मुक्ति छंद का भी किया गया है तथा छोटी छोटी प्राचीन कहानियाँ इस गद्य में आती है। आगे देखेंगे, प्रत्येक शुद्ध की भूमिका है, इसमें मतों का उल्लेख है, जैसे कि कब किस स्थान पर किस व्यक्ति या किस व्यक्ति को वह उपदेश दिया गया है, इस बारे में इसमें बताया गया है। मतलब उन, उन्हीं के द्वारा छोटी छोटी कहानियाँ इसमें प्रस्तुत की गई है। किसने प्रस्तुत की गई है? सुत्त पिटक में के बौद्ध धर्म में ये चीज़ें बताई गई हैं। और श्रोताओं पर उसका क्या प्रभाव पड़ा, इस बारे में भी कि ये चीज़ें उन्होंने देखी है, तो उसके बाद जो देख रहा है, जो सुन रहा है, जो व्यक्ति, उसके बारे में उसके ऊपर क्या प्रभाव पड़ा, इन चीज़ों को बताया गया है। तो इन चीज़ों को काहे में बताया गया है? तो बौद्ध धर्म की शिक्षाओं में सुत्त पिटक के ग्रंथ में इन चीज़ों को बताया गया है। किन चीज़ों को बताया गया है कि कब किस स्थान पर किस व्यक्ति या किन व्यक्तियों का उपदेश दिया गया और श्रोताओं पर उसका क्या प्रभाव पड़ा। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? Option number C Sutta Pitaka. चलिए हमारी आज की क्लास यहीं खत्म होती है।